पीली साडी वाली पोलिंग अफसर आपको याद होगी जिनकी तस्वीरे 2019 लोगसभा चुनाओ के दोरान जम कर वाइरल हुई थी रातो रात पीली साडी वाली ये महिला अफसर सोशल मीडिया की संसनी बन गई थी आलम ये था कि फेस्बुक से लेकर वाटसेप तक हर जगा बस इन ही के चर्चे थे लेकिन एक बार फिर कुछ ऐसा ही हुआ है अब 2024 का लोगसभा चुनाओ है इसी बीच एक बार फिर से एक खुबसूरत महिला पोलिंग अफसर की तस्वीर सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल है पहले इस तस्वीर को देखिए वाइन कलर का सूट, काला चश्मा, क्यूट स्माई जिन पर सोशल मीडिया यूजर्स अंदनो फिदा है फोटो में महिला पोलिंग अफसर ड्यूटी पर जाती होई दिखाई दे रही है अब आप सोच रहे होंगे आखिर ये कूपसूरत लेडी पोलिंग अफसर है कौन जिनकी बोटिंग से पहले फोटो इतनी तेजी से वाइरल हो रही है तो जान ले दरसल उन्नेस अप्रेल से देश में होने वाले लोगसभाज जुनाओ के पहले चरन का मतदान होना है जिसको लेकर मध्य प्रदेश के जनसंपर्क विभाग और मुख्य निर्वाचन पता अधिकारी ने इस महिला अधिकारी की पोटो शियर दी है एक रिपोर्ट के मुताविक महिला अधिकारी का नाम सुफ्रीला कनेश है और गो सहायक ग्रेट 3 की अधिकारी है और चिंदवाड़ा जिले में आपूर्ती श्राखा में तैनात है कुल मिलाकर चुनावी मौसम के बीच अब ये तस्वीर 2019 वाली पीली साड़ी वाली महिला अबसर की तरही सुर्खियों मिछा रही है